हाँ जी प्यारे बच्चेों प्यार परी साथ श्रीकाल मैं उमिद कर दी हैं कि पहला पाठ तुसी अपना पूरा कर लिया होएगा अजसी सत्वी जमादा पाठ दो जमीन असमान दा फर्क जो के एक कहाणी है उसनी व्याख्यकरन जा रहे हैं बेटा जमीन असमान दा फर्क ए मतलब बहुत जादा अंतर है आओ कहाणी सुन देयां पंकज दे साजन जोडे प्रासन दोहां दे सबाच जमीन असमान दा फर्क सी पंकज हमेशा दूजयां दे कम आके खुशी महसूस करदा सी दूजय पासे साजन किसे नू किसे कम ले किहा जन दा ता ओ चट टके वर गज जवाव दे दिन दा सी मैंत ओडा नौक कर नहीं हा पाव दो प्रासी कौन पंकज दे साजन दोहां प्रामाते सुबादे बिछ बहुत जादा अंतर सी मतलब जमीन असमान दा फर्क सी मतलब बहुत जादा अंतर सी पंकज जे ड़ां सी उह मिशा दूजयां दे कम आके कोई ना कर देना कि मैं तो अड़ा नोकर नहीं है उस्तों अगे होर ता होर जे पंकज किसे लोडवांद दी मादद कर रहा हुंदा ता साजन उस दा मजाक उड़ा हुंदा पर पंकज उस वल त्यान ना दिन दा जदो कोई व्यक्ति किसे दूजे नाल दो हां प्रामादे एक दूजे तों उल्ट स्वादी गल कर दा ता जवाब मिल दा आदमी आदमी च अंतर कोई हीरा कोई पत्थर मतलब के जिदों भी पंकज किसे लोडवांद दी मादद कर दा लोडवांद मतलब जरूरत मांदी मादद कर दा ता साजनों दा मजाक उड़ा हुंदा ते उदी प पत्थर दी तरह हुंदा है जरूरी नहीं के जे कोई दो प्राने उन्ना दा सवा एक को जाई होवे ता हुण शुरू हुंदी ऐसा डिया जदी कहाणी होया की के एक दिन पंकज साजन नू साइकल दे पिछे बढ़ा के स्कूलों कार परत रहा सी सड़कते काफी आवा सी ओन्ना दे अगे ओन्ना दे स्कूल च पढ़न वाली छोटी जही कूडी रेनुका वी साइकल ते जा रही सी अचानक टक्रोन दी अवाज चुनाई दित्ती ओल्ट दे शातो आ रहे दो मुंड्या ने अपना स्कूटर रेनुका दे साइकल विच मार दे था रेनुका तड पांकज ने सारा मामला अपने अखी मेख लिया सी जदों दोवे स्कूटर स्वार ते जी नाल पांकज कुडों पाच के निकल रहे सान ता पांकज ने हाज दमागी तो काम लिया उसने तुरांत स्कूटर दा नंबर नोट कार लिया पाव के इस पैरे विच की दस्या गया ह के पांकज जड़ा सी अपने पराधे नाल आ है हा सी स्कूल तों त। तु ओन्हे डे स्कूल दी कलड़की सी रेणु का तु ओ वी साइकल ते आ रही सी तू उनु किसे जड़ेशी स्कूटर स्वार्दो लड़कियाने टकर मार देती ते उत् us ौ पाझ गए पर पांकज ने की किता के ओना दे स्कूटर दा नमबर नोड कार लेया पांकज ने फटाफट आके डिग्गी होई रेणुकानू संबाल लेया रेणुका दे सिर्थे डूंगी साट लगी सी थे खून वग रहा सी उसनु तुरांथ हा स्पताल ले जाना बहुत जुरूरी सी पांक जने उथों किसे व्यक्ती दे मोबायल तो आपने मम्मीनु फोन कर देता के ओ रेनुकानू सरकारी हा स्पताल छे लेके जा रहा है ओ ये सुनेहा रेनुका दे मम्मी पापानू दे देन उथों लोग ते जी नाल आपो अपनी तों विच मगन लांग दे जा रहे सान किसे ने जखमी रेनुका वल त्यान ही नहीं देता इस पेरे विच बेटा सानू की पता लगदा है कि पांक जी ने पहला स्कूटर दा नंबर नोट कीता फेरोने फटा फट रेनुका नू आके संबालया ते किसे दा मुबाइल लेके उसने अपने मम्मी नू फोन कार देता कि मैं रेनुका डिग गई या उनू उस हस्पताल लेके जा रहा हा तो उसी यदे मम्मी पापा नू इतला कार देओ मतलब के बच्चे ने सेयानव ते सामझदारी दा काम कीता उथो जड़े लोक जा रहे सी ओ अपनी तो नविच मगन सी मतलब आपने आप विच मगन उथो अपने आप विच व्यस्त ही उथो लंगी जा रहे सी कोई उस डिगी हुई लड़की वल ते आन नहीं दे रहा सी रेणू का नू सहारा दिन दे आपांकज ने साजन नू कहा साजन छेती कर किसे रिक्षे वाले नू बला इसनू हुणे हस्पिताल लेके चलिये नहीं ता खून ज्यादा वग जावेगा रेणू का नू हस्पिताल जान दी गाल सुनके साजन दे मूँ दा स्वाद कोडा जेहा हो गया क्योंके ओ हमेशा काम तो टालदा रेंदा सी तो जदोदे प्रा ने किया भी तू रिक्षा बुलाला पां इसनू हस्पिताल ले चलिये रेणू का नू ता उनू चंगा ना लगया मतलब वो ने मूँ बढ़ा लेया साजन ने टाला बटन दी कोशिश कर दें किया तो फोन ता कार ही दिता है ओ ओ ओंदे ही होनगे ओ खोदेनू हस्पिताल ले जानगे पांकज ने किया साजन इनना समा नहीं मेरी मन फटा फट कोई रिक्षा वेक साजन ने पांकजनू इशारे नाल अपनी कोल बुलाया ते होली जही किया इसनू हस्पिताल ले जानदे पंगे वेच ना पै ओल्टा पुल्स केस दर्ज करके तैनू ही फसाल लवेगी फिर चाकेंगा इदर उदर इसनू रोख दे हेठा पिठा दे जदों ने किया ता सगों ने मदद करन दी बजाए साजन ने रिक्षा बलोण दी बलाये बजाए उन्हों ड्रोणा चाहे आप अंकजनू के तुमी एदे चकर वेच ना फास किते तेरे ते कोई पुल्स केस ना बन जे इन्हों एथे बठा के अपा वापस चले जाल दे तो मिश्वाश नाल किया जो दो पुल्स में थो पुछगिश करेगी ता सब कुछ दास दे आंगा जो मैं वेख्या है पर ए सब कुछ ता बाद विच वेख्या जावेगा पहला इसनों हस्पताल लेके चलिए साजन फिर टाल मटोल कारण लगा उसने कड़ी ते नेजर मार दो वजन वाले सन वो कहन लगा पंकज तू अपनिया हरकता तो वाज नहीं हो दा मेरे मान पसंद लड़ीवार दा समा होन वालाए मैं ता चलिया ए गल सोन दे आहीं पंकज एकदम गुसेच आ गया कहन लगा साजन कोज ता शरमकार एथे किसे दी जान संकट विच पई के पुल्स केस बन जाएगा तो वह आतम विश्वाशना कहन दा कि कोई गल नहीं जदो पुछेगी में सब कुछ दासद मांगा ते साजन नू कहन दा भी यह ता बाद दी अंगला ने पहला हासता लेके चलिये नू ता वह साजन फिर टाल मटोल करन लग ताल मटोल करना भी पंकजनू गुसा आजन दायों केंदा तू चला जा मैं आपे ही इसनू हस्पिताल ले जा मांगा साजन टीट बनके साइकल ते स्वार होके करवालर वानना हो गया इनने नू इक रेक्षे वाला उथे आ गया पंकजने रेनू का दा साइकल नेडे ही एक दुकान ते खड़ कीता ते उसनू तरांत रेक्षाच बिठा के सरकारी हस्पिताल ले आया हस्पिताल उत्थों बहुती दूर नहीं सी ओदो तक रेनू का दे पापा भी हस्पिताल पहुंच चुके सन डाक्टर ने दस्या कवरा हों दी कोई गाल नहीं है रेनू का नू समय सेर हस्पिताल ले अंदा गया है जे ज्यादा देर हो जान दी ता जुरूर चिंता वाली गाल हुन दी शाम नू इसनू हस्पिताल तो छुटी मिल जावेगी अंकल मैं ओना दे स्कूटर दा नंबर भी नोट कार लिया सी ए लो एक एके पांकज ने कागज दा एक ओ टुकडा जेव चो कड के र स्कूटर स्वारां दे स्कूटर दा नंबर पुल्स कर्मचारी दे हवाले कर देता अजे गला होई रहिया सान के रेनुका ने अखा खोलियां खुदनू हस्पिताल विच वेखके ओ रोन लग पई उसने पापा उसनू हांसला देन लगे अगे कहानी देविच असी की देख देखें देखें ते उसनू डॉक्टर तो जिदो पोच देखें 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 के ब्राण दी लोडनी समेसर ले और करके ज्यादा चेंता वाली कोई गल नहीं है शाम तक इसनू छुटी मिल जाएगी ता उस्तो बाद जड़ा पंकज हुंदा है ओ रेनुका दे पापा स्कूटर ता नंबर दे देंदा है कि सर अंकल में यह नंबर नोट कर लिया सी एनने नू पुल्स भी पहुंच जन दिया इस एक्सिडेंट दे मामले नू दर्ज कर लई ता रेनुका दे पापा जड़ा उस्कूटर स्वारा दा नंबर पुल्स करमचारी दे हवाले कर दें उसने पांकज दी पेट था पड़ दें के हा शाबाश बेटा तेरे वरगे हिमती बच्चे काट हुंदेने होड ओना स्कूटर स्वारा खलाफ कारवाई होवेगी पांकज ने पुल्स करमचारी नू ब्यान लेख लैन पिछों अपने मान दा डार वी दास देता अंकल जी म पांकज ने डार दे रले मिले पाव पर्गट आ पुछ ए ता अग्या पुल्स करमचारी ने जेदों पुछ नू पता लगया के रेनू का नू अनू हा सौथा पांकज लेके आया ता उननाने शाबाश देती पांकज नू उस दिलेरिते हिमत दे लेई तै नाल ही दस या के जेडे स्कूटर स्वार्सी उनना दे खिलाफ कारवाई भी होएगी पर पंकज ने उनना नू डर्दे डर्दे पुछी लिया भी अंकल कि ते मैंनू ठाने ता नहीं ओना पएगा ता उ केंदे तेनू ठाने ता ओना ही पएगा ता ए गल जेडी सी पंकज इस गल तो थोड़ा सहम गया पुल्स करमचारी ने कहा तेननू ठाने क्यों जाना पवेगा ए ता उथे जाके ही पता लगेगा नाल ही तेरे परवार वाले नू भी बुलाया जावेगा ए गल सुनके एक वारी ता पंकज नू लगा जिमें उसने पैराहेठों जमीन खिसक दी जा रही होवे जो उसनो साजन दियां गलना साच्चियां जापन लगिया पैराहेठों जमीन खिसकना बेटा मतलब ए वी एक मुहावरा है के मतलब असी कबरा आ जाना हरान हो जाना जदो इस तरह दी स्थेती हुन दी है के जदो उसी बहुत कबरा आ जान दे है ता ए मुहावरा हो दो बरते जान दा है शाम नू पांकज नू थाने पॉंचन दा सद्धा आया कारविच को सरमुसर होन लगी थाने दी गाल सोन दे हैं ही साजन दीता सोद बोद गोम हो गई उसने पांकज नू टिचर की ती क्यों की कहा सी मैं होन लै मजा मैं तेनू इशारे नाल किनना समझाया सी पर तु मेरी इक नहीं मननी तेरे तेता लोक पलाई कारंदा पूत स्वार सी होन दे मी थाने जाके गवाही नाल ही मम्मी पापा दी वेजदी करवाई चामनू रेनुका नू हास्पताल विचो छुटी मेल गई होनो ठीक महसूस कर रही सी पांकज अपने मम्मी पापा नाल थाने गया नाल ही रेनुका दे पापा वी सन इंस्पेक्टर साहब थाने छी सन सब कुर्सियां ते बैठ गई इंस्पेक्टर ने पांकजनू ते आननाल वेख्या ते उस वल एक पैकिट अते लिफाफा वदाओं दियां केहा शाबाश ता तू ए उदलेर ते समझदार बच्चा जिसने ना सिर्फ अपरादियां दे स्कूटर दा नंबर नोट करके उनना फडवाँच साधी मादद कीती है सगों सही समेते उस लड़की नूहा सप्ताल लजाके उस दी जान बचाई है तू बहुत होन हारें ए ले साधे वलनों तोफा ते पांचसो रुपए नाकद पांकज दा मू अड्या ही रह गया सार इनाम इंस्पेक्टर साब न बदा उन्या के हां हां बेटा होन पहला वाली गल नहीं रही जदो कोई किसे जखमी व्यक्ति नूहा सप्ताल चे दाखल करवाण दी हिमत करदा सी ता पुल्स खाम खा उस दी गवाई लेके उसनू प्रेशान कर दी सी होन नमे नयम बढ़ गई हां जो व्यक्ति किसे जखम नूहा सप्ताल चे दाखल करवाके उस दी समय से मदद करेगा पुल्स उसनू सनमान करेगी जेहा नेक काम करन वाले आनू वार वार थाने नहीं बुलाया जावेगा तो आनू एवी दसना चौनदा है के दोमे स्कूटर स्वार लड़के फड ले गई ने बिलकुल ठीक है स ताहे गुणी व्यक्ति दा गुण अपने आप जाहर हो जान्दा है पांकज वार गे नेक ते सूजवान बच्चे दा पबलिक नूसन मान करना चाहिदा है जेकर ए होनहार लड़का समय सेर मेरी बेटी नू हास्पताल ना पहुचाओं दा ता पता नहीं की हो जान्दा रे दी हमत नहीं सी असलियत मतलब हमदा है सच्चा यह ताहीं देविच इस ऐसी की देख्या के उसनो धाने देविच बलाया गया पंकज नो पहला तो डर यहाहा थी पर उते जाके जाद उसनो इनाम मिल या सनमान मिल या तो बहुत खुश होया ताह भच्चे उस कहानी देवि पुछ गिछ कीती जाएगी प्रेशानी होएगी तब उसने बारे भी सानु इस कहानी देवेच जानकारी देती गई है कि जैसी किसे लोडवांद दी मादद कार दे हैं जखमी व्यक्ति नू मतलब समय सिरह सप्ताल पुछाँ दे हैं साड़े ते कोई पुछ केस नहीं कोई मत सनमान कर दी है ते साड़ी इस नेकी दे लेई सानु जड़ाय इनाम भी दिन दी है ता बच्चे ओ अगे तो सी की सिख्या लेने है इस कहानी तो कि जदो भी किसे नू जुरूरत होवे ता सानु पासा वटकियो तो नहीं लंग जाना चाहिएदा जे कोई लोडवांद आ त उस दी मादद करनी चाहिदी है अगे बेटा कहानी दे शब्दार्थ देते गए हन ता ए तुसी पढ़ लेने है उस्तो बाद बहुत चोटे उत्रामाले प्रशन इनानू हाल करना है फिर मल्टीपल चोईस क्वश्चन है जेड़े ओना दे आंसर तुसी करन दी कोशिश करन उस्तो बाद चोटे उत्रामाले प्रशन है जेड़े तुसी हाल करने है उस्तो बाद बेटा लों। जो पाठ दे उनसार सही हैं, उनना दे अगे सही दा निशान लगा देना है, ते जो गलत हैं, उनना दे अगे गलत दा निशान तुसी लगा देना है, उस्तो बाद बेटा व्याकर्ण पाग आ गया, समान अर्था वाले शाब्द हेठों चुण के, तुसी सामने लेख देने ह जिमें मजाकदा मखौल टिचर उसे तरह फटा-फटदा हेठों चोणके तुसी सामने लिख दोंगे उस्तों अगे है जी पढ़नाम शब्द चोणने हां हां पढ़नाम शब्द ओ हुन्दे हां बेटे जेडे नाम दी थां आते वारते जान्दे हां जेडे शब्द नाम दी खावर्ते जान देहन उननों सी पड़नाम कें देहन जिवें उपरुदार अरण दिती है नने रेनू का साइकल ते जा रही सी उसनों स्कूटर